कार्तिक स्नान पर्व की शुरुआत 31 अक्टूबर से होने के बाद लगातार एक महीने तक व्रत कर महिलाओं द्वारा हर रोज अलसुबह स्नान कर भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना का क्रम जारी है। कार्तिक माह की कथा के अनुसार मान्यता है कि धनतेरस के दिन से भगवान श्री कृष्ण उस स्थान पर दर्शन देने नहीं पहुंचते जहां ग्वालिनें स्नान करती थी। इसके बाद उन्हें खोजने के लिए कार्तिक व्रत करने वाली ग्वालिन स्वरूप महिलाएं शहर के कई स्थलों पर उनको ढूंढती हैं। ये परंपरा बुंदेलखंड में पूरी श्रद्धा भक्ति के साथ निभाई जाती है, जिसमें भाई दूज पर्व के अगले दिन भगवान श्रीकृष्ण के प्रतीक स्वरूप उनके जैसे श्रृंगार किए व्यक्ति महिला श्रद्धालुओं से मिलते हैं, जहां सुंदर भजनों की तर्ज पर नृत्य आदि महिलाओं द्वारा किया जाता है। कृष्ण बने व्यक्ति को दक्षिणा व प्रसाद भेंट की जाती है। इस बार अलग अलग स्थानों पर यह आयोजन हुआ। यह परंपरा मथुरा वृंदावन की तरह ही बुंदेलखंड में बड़े रोचक स्तर पर निभाई जाती है। खरगापुर एवं खरगापुर के आसपास के गांव में इस मौके पर कार्तिक व्रत करने वाली सभी महिलाएं आस्था और भक्ति का पर्व है कार्तिक स्नान का एक माह तक कठोर परिश्रम और व्रत कर भगवान श्री कृष्ण की भक्ति एवं पूजा कर रही हैं। ये सब हमारी संस्कृति का हिस्सा है जो हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए प्रेरणादायी बनेगा। मेरे सुने मधुबन में बहार आ गई, देखो सखा माखन लेके ग्वालन आ गई। जैसे सवैया, सोठा व छंद गाकर ग्रामीण क्षेत्र में कार्तिक स्नान के दौरान परिक्रमा करने निकली ग्वालिनों की छेड़ने की परंपरा है। इस दौरान दोनों ओर से बुंदेली और ब्रजभाषा में छंद, सोठा गाकर सवाल जवाब किए जाते हैं। दोनों पक्षों में सुंदर गीत के माध्यम से बहस होती है। अंत में ग्वालिन दान देकर अपनी टोली सहित गांव भ्रमण को आगे बढ़ती है। खरगापुर क्षेत्र के कई गांवों में यह दृश्य कार्तिक मास में देखने को मिल रहा है, जहां ग्वाले के रूप में ग्वालिनों को छेड़ा और सवाल जवाब किए। इस आकर्षक छेड़छाड़ की परंपरा का ग्रामीणों ने भरपूर आनंद उठाया।